हेलो दोस्तों, Barbie Sahiba में आपका स्वागत है। यहाँ देखिए जोया के घर में न्यू सेटिंग हुआ है। इस तरह से देखिए ये किचन रैक, किचन का रैक बना है। और यहाँ देखिए जोया की मम्मी भी आई हुई हैं और यहाँ जोया के हस्बैंड बैठे हुए हैं। और यहाँ देखिए टप्पू गाड़ी का लाइट चला रहा है। ये देखिए गाड़ी का light on off on off कर रहा है। ये शैतानी से बाज नहीं आता है, बस ये परेशान करने में लगा हुआ रहता है। ये देखिए ऑन ऑफ ऑफ कर दिया अभी लाइट को, ऑन कर दिया। या देखिए देखिए दोस्तों, आपको कैसा लगा ये सेटिंग? और अच्छा लगा हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए बेडरूम का भी सेटिंग देखिए इस तरह से बेडरूम का सेटिंग हुआ है। यहाँ देखिए छोटू सा टेबल लगा हुआ है, टी टेबल, और यहाँ सिलाई मशीन, और इस तरह से यहाँ शू रैक वगैरह। और इतना ये ग्लास वाला रैक है, इसमें पर्स, शू और कुछ शो पीस भी रखा हुआ है और कुछ कपड़े रखे हुए हैं। और यहाँ देखिए ड्रेसिंग टेबल, और यहाँ गुड़िया और सना बैठी हुई है, पढ़ाई कर रही है। और यहाँ देखते हैं जोया क्या बना रही है खाने में, और देखते हैं कहानी में आगे क्या होता है। जोया बेटा, मुझे कुछ कपड़े बनवाने हैं, कोई अच्छे टेलर के पास चलना। ठीक है माँ, शाम में चलेंगे, आपको वहाँ पे कपड़े भी मिल जाएंगे और सिलाई भी हो जाएगा। बेटा मुझे साड़ी बनवानी है, रेडीमेड साड़ी। कोई बात नहीं है माँ, वहाँ पे सब कुछ बन जाता है। चले मैं जल्दी जल्दी किचन का काम कर लेती हूँ। लाओ मैं भी हाथ बटा दूँ, प्लेट्स धो देती हूँ। अरे माँ आप रहने देना, मैं धो लूँगी, मैं कर लूँगी, आप जाए आराम करें। ठीक है बेटा, मैं जा रही हूँ, आराम करती हूँ। और माँ देख लीजिएगा वहाँ पे गुड़िया पढ़ रही है कि नहीं। ठीक है बेटा, मैं देख लूँगी वहाँ पे। इतना कह के जोया की माँ बेडरूम की तरफ चली जाती है और देखती है वहाँ गुड़िया और सना पढ़ाई कर रही है कि नहीं। गुड़िया बेटा थोड़ा साइड होके पढ़ो, मुझे लेटने दो, आराम करने दो। ठीक है नानी माँ, आप आराम कर ले, हम लोग फर्श पे बैठ के पढ़ लेंगे। आ जाओ सना, बुक लेके यहाँ पे बैठ के पढ़ते हैं। थोड़ा लेट जाती हूँ। कह के जोया की माँ लेट जाती है आराम करने के लिए। और यहाँ पे गुड़िया और जोया पढ़ने लगती है। देखते हैं टप्पू क्या कर रहा है। टप्पू अभी तक बाइक के पास ही खेल रहा है।
मैं इस पे बैठ जाता हूँ और चाबी लेकर आता हूँ पहले रूम में से, फिर बाइक ऑन करूँगा। टप्पू के पापा यहाँ आ जाते हैं। क्या कर रहे हो बेटा टप्पू, जाओ पढ़ाई करो, तुम्हारी बहनें पढ़ रही है ना, जाओ। जा रहा हूँ पापा, मैं बस यहीं पे। अरे जाओ यहाँ पर से, बहुत तुम शैतानी करते हो, कुछ ख़राब हो जाएगा बाइक में, फिर मुझे ड्यूटी जाने में दिक्कत आएगी। जाओ। जा रहा हूँ पापा। के टप्पू कमरे की तरफ जाने लगता है। मम्मा मम्मा मुझे भूख लगी है। अरे टप्पू बेटा जाकर पढ़ाई करो, अभी बन रहा है खाना, फिर मैं बुला लूँगी, जाओ पढ़ो। तुम लोग का एग्ज़ाम आने वाला है, तुम लोग बहुत बदमाशी करते हो, थोड़ा भी ध्यान नहीं देते हो। जाओ, मैं खाना बना रही हूँ, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, जब तक एक लेसन याद कर लो। बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, बच्चे को भूख लगी है, किसी को समझ में ही नहीं आता, भूख लगी है मुझे। ठीक है जाता हूँ, वैसे मेरे मुझे सारे लेसन याद है। टप्पू दिखता है कि गुड़िया और सबा पढ़ रही है। अरे तुम लोग पढ़ाई कर रही हो? हाँ भाई आओ आप भी पढ़ लो, एग्ज़ाम आने वाले हैं, मुझे सब याद है। B for bat, A for aeroplane. अरे भाई पर इस बुक में तो ए फॉर एप्पल लिखा हुआ है। ठीक है फिर तुम ये बुक पढ़ो, मैं तो एरोप्लेन वाला बुक ही पढ़ूंगा, मैं जा रहा हूँ अपना बुक लाने के लिए। नींद आ रही है, मैं जा रहा हूँ थोड़ी देर लेट जाता हूँ, मुझे नींद आ रही है। इतना कह के टप्पू जाके अपने बेड पे लेट जाता है। टप्पू बहाना करके सो जाता है। खाना तो बन गया है, चलो बच्चों को देख लेती हूँ। जोया कमरे की तरफ आती है बच्चों को देखने के लिए कि पढ़ाई कर रहे हैं कि नहीं। टप्पू बेटा लेसन याद हो गया तुम्हें? अरे गुड़िया बेटा, टप्पू बेटा का टप्पू कहाँ है? भाई तो अपने कमरे की तरफ गया था। अच्छा देखती हूँ वहीं पढ़ रहा होगा। अरे ये लड़का तो सो रहा है, अभी बताती हूँ इसे। एक डंडा लेकर आती हूँ, फिर इसकी पिटाई करूँगी। बहुत शैतान हो गया है, पढ़ाई लिखाई सबको साइड में रख के सो रहा है। इस लड़के को कोई डंडा भी नहीं नज़र आ रहा है मुझे। चलो यही चलेगा, इससे आज काम चला लेती हूँ। लड़के को छोड़ूंगी नहीं, बहुत बदमाश हो गया है, आज इसी से काम चला लेती हूँ। इसे मैं
<laughs> No, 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 no.
अभी बताती हूँ। अरे मम्मा आप ये ये क्या कर रही है भाई को वहाँ पीटने जा रही है। अरे आंटी छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, आज तो नहीं छोड़ूंगी इस लड़के को। उठ। मम्मा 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 अपनी पढ़ाई करो, जाओ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
पढ़ लो ना। बी फॉर बैट, नहीं नहीं ये बुक, ये book, B for ball, A for apple, B for ball, A for apple. ये डंडा से मार लगा था, A for apple, B for ball, और ऐसे A for apple and B for bat. तुम चुप करो, तुम्हें जब लगेगी तब समझ में आएगा। मुझे तो पिटाई लगेगी नहीं, मैं अच्छी बच्ची हूँ। चुप हो जाओ अब तुम। पढ़ाई कंप्लीट करो, ठीक है? जब से जब तक लेसन कंप्लीट नहीं होगा खाना नहीं मिलेगा, फिर आके मैं देखती रहूँगी। इतना कह के जोया किचन में चली जाती है। ये बच्चे भी ना बहुत शैतान हो गए हैं, अब ये लोग बात से नहीं मानते हैं। अब तो डंडा चलाना ही पड़ेगा, मुझे एक डंडे का इंतज़ाम करना पड़ेगा। दोस्तों कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Bye bye.